सांवरिया सेठ की जय, बजरंगबली की जय। स्वागत मित्रों, आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों दावे के साथ कहता हूं कि अब तुम चैन के साथ लगे, क्योंकि दुश्मन के मौत के घंटी बज गई है। मित्रों, आज से पहले इतनी बड़ी खबर आपको किसी ने नहीं सुनाई होगी। इस विशेष कार्यक्रम में आप सभी को एक बहुत महत्वपूर्ण बात हम बताने वाले हैं। हमारे गुरुजी भी हमारे समक्ष बैठे हैं, आप उनका मंद रखिएगा और इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक ध्यान से देखिएगा। मित्रों, अंतिम घड़ी चल रही है और दुश्मन की भूख प्यास सब कुछ छीन जाएगी। जिसने तुम्हें रुलाया था, जिसने तुम्हारी जिंदगी उजड़ी थी, वही दुश्मन अब अंतिम सांस गिन रहा है। सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आपके जीवन में कोई भी समस्या आ रही है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अपने नाम के साथ लिखकर अवश्य बताएं। गुरुजी आपकी सारी समस्या का समाधान बिल्कुल निशुल्क करेंगे। तो ले सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में महादेव के चरणों में और गुरुदेव के चरणों में नमन करने के लिए जय काशी विश्वनाथ भगवान अवश्य लिखें। देखिए दोस्तों, इस संसार में दो तरह के लोग होते हैं। एक वो होते हैं जो हमेशा हमें सही सलाह देते हैं, क्योंकि वो हमें अपना मानते हैं। उन्हें पता है कि ये इंसान वास्तविकता में बहुत मेहनती है, कर्मठ है और अगर इसे सही मार्गदर्शन दिया जाए तो ये जीवन में बहुत कुछ कर सकता है। तो वे लोग हमें सही सलाह देंगे और आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करेंगे। दूसरे नंबर के लोग वो होते हैं जिन्हें पता है कि आप मेहनती हैं, कर्मठ है, लेकिन मन में उनके ये भाव है कि अगर आपने कुछ बड़ा कर दिखाया तो फिर उनका क्या होगा। इसलिए वो गलत सलाह देते हैं, गलत जानकारी आपको देते हैं, मार्ग से भटकाने की कोशिश करते हैं। कोशिश करते हैं कि आप जो भी काम करना चाहते हैं उसमें कोई न कोई वो अवरोध उत्पन्न कर सके। तो इन दो तरह के लोगों में पहले वाले तो हमारे शुभ चिंतक है, लेकिन दूसरे वाले हमारे सबसे बड़े दुश्मन हैं, क्योंकि हमारी दौलत पर नजर आने वाले हैं। जब भी हम पैसा कमाते हैं तो ऐसा तो है नहीं कि हम उस पैसों को बेईमानी के काम से कमा रहे हैं। पूरे तीस दिन की मेहनत का परिणाम होता है हमारा वो पैसा। फिर भी कुछ लोगों को हमसे जलन होती है, फिर भी कुछ लोगों को हमसे ईर्ष्या होती है। उन्हें हमारी तरक्की रास नहीं आती और वह हमेशा हमारी दौलत पर नजर गड़ाए बैठते हैं। ऐसे लोग आपके आस पड़ोस में हो सकते हैं। कुछ ऐसे पड़ोसी जो हमेशा इधर की उधर करते हैं, कुछ ऐसे पड़ोसी जो हमेशा एक दूसरे की बुराई करते हैं। तो यहां पर आपको बड़ा ही सावधान रहना है, यहां पर आपको बड़ा ही सतर्क रहना है। दूसरा दोस्तों, एक बात का और ध्यान रखिएगा कि आपके जो मित्र होते हैं वो भी आपके शत्रु हो सकते हैं, क्योंकि बचपन के मित्र जो होते हैं वो वास्तविकता में हमारे साथ ही होते हैं।
लेकिन जो नए नए जुड़े हैं, जो कुछ ही महीनों पहले, कुछ सालों पहले जुड़े हैं, उनसे आपको खतरा हो सकता है। क्योंकि एक मित्र, चाहे वो कितना भी पुराना हो, जब दूसरे मित्र की तरक्की होती है तो वो खुश होता है, लेकिन मन में भाव जरूर आता है कि मुझे तरक्की कब मिलेगी, मेरे पास पैसा कब आएगा, मुझे ये सब ऐशो आराम कब मिलेंगे। तो कई बार तो ये जो जलन भावना है ये बहुत ज्यादा हो जाती है, तो मित्रता शत्रुता में बदल जाती है। एक दूसरे के प्रति जलन होने लगती है, एक दूसरे के धन दौलत को लेकर के सवाल जवाब होने लगते हैं। और वास्तविकता में जो इंसान सफलता प्राप्त कर रहा है, सफलता प्राप्त करने के बाद भी अगर उसके अंदर घमंड नहीं है तो वह काफी अच्छे व्यवहार सभी से बना सकता है। लेकिन जब भी दो पैसा हमारे पास आता है, हमारी तो मूंछ का ताव बढ़ जाता है। जब भी पैसा हमारे पास आता है तो हम बाकी लोगों को छोटा समझने लगते हैं। ऐसा व्यवहार मानव का है कि उसके अंदर अभिमान आ ही जाता है। कहीं ना कहीं से तो बहुत सावधान आपको रहना है, इतना हम आपको बता रहे हैं, बहुत ही ज्यादा सावधान आपको रहना है, क्योंकि एक गलती आपको बहुत पछतावा दे सकती है, बहुत बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। अगर आपने यह गलती करी तो आपको कोशिश यही करनी है कि निर्णय भी आपके खुद के हो। पछतावा आपको बिल्कुल भी ना होगा, क्योंकि निर्णय जब आपका होगा तो पूरी जिम्मेदारी भी आपकी होगी। फिर परिणाम जो आएगा वह भी पूरी तरह से आपका होगा, तो किसी और के भरोसे आप बिल्कुल भी न रहे। अपने दिल की सुने, जो आप करना चाहते हैं वही करें। लोगों की बातों में आकर के आज आप कंप्रोमाइज कर लेंगे, लेकिन आने वाले समय में यह चीजें बहुत ज्यादा दिक्कत देने वाली हैं। इतना आप लिखकर रख लीजिए, क्योंकि आपकी धन दौलत पर नजर गड़ाए बैठे हैं। यह तीन लोग आपके मित्र हो सकते हैं, आपके आस पड़ोस के लोग हो सकते हैं, या फिर आपके रिश्तेदार भी हो सकते हैं। इनका मकसद केवल यही होता है कि किसी न किसी तरह आपकी तरक्की को बाधित करें, आपकी तरक्की को रोक दें, ताकि जीवन में आप कभी आगे नहीं बढ़ पाए, जीवन में आप हमेशा मुसीबतों में फंसे रहे। आगे वीडियो में बहुत सारी सावधानियां हैं जुलाई माह को लेकर, और अंत में दो उपाय तो देने ही वाले हैं जो आपकी मनोकामनाओं को पूर्ण करेंगे। तो थोड़ा सा समय निकालकर वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो सबसे पहली जो सावधानी है वह रहेगी नौकरी पेशा लोगों के लिए। देखिए, आप नौकरी कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन ओवर टाइम भी आपको नहीं करना है। कई बार दोस्तों मन में भाव आता है कि थोड़ा काम ज्यादा कर लेता हूं, पैसा ज्यादा बन जाएगा, परिवार में ज्यादा कुछ हो जाएगा। तो काम का समय होना चाहिए, आराम का एक समय होना चाहिए, परिवार का एक समय होना चाहिए। यही संतुलन जीवन पथ को सही बनाता है। अगर हम तीनों में से भी किसी एक पर बहुत ज्यादा फोकस करने लग गए तो जो पटरी है उसके ऊपर से गाड़ी उतर जाएगी, इतना ध्यान रखिएगा।
हम एक नियत समय पर काम करना है, एक नियत समय पर परिवार को समय देना है, बीवी बच्चों को समय देना है, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो धीरे धीरे आपके पारिवारिक कलह बढ़ने लगेगी, धीरे धीरे आपके दाम्पत्य जीवन में सुखों का अभाव होने लगेगा व अन्य कई तरह की गतिविधियां होंगी जो कि आपके लिए नुकसानदायक ही साबित होंगी। इसलिए इस तरह की कोई भी गलती आप ना करें और अपने साथी को भी समय दें, अपने परिवार को भी समय दें। काम करना बहुत अच्छी बात है, लेकिन उस काम में पागल हो जाना बहुत बुरी बात है। इतना ध्यान रखिएगा, जिस प्रकार से उबलते हुए पानी में हमें अपनी परछाई नहीं दिखाई देती, उसी प्रकार से शांत मन से हमें समस्या के समाधान नहीं दिखाई देते। अगर आप भी समस्याओं के समाधान देखना चाहते हैं तो आपको हमेशा अपने आप से सोचना है, हमेशा अपने गुस्से पर काबू रखना है, हमेशा बड़ों का सम्मान करना है। कोई अगर आपको अपनी गलती बता रहा है तो गुस्सा नहीं करना है कि तू मुझे मेरी गलती बताने वाला कौन होता है। आपको तो उसको धन्यवाद देना है क्योंकि उन्होंने आपके अंदर की कमी बताई, इसी वजह से। तो दोस्तों, आप उस कमी को सुधार कर जीवन में आगे बढ़ पाएं। तो भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, जीवन में निंदकों से कभी भी घबराना नहीं चाहिए। निंदकों की तो हमेशा तारीफ करनी चाहिए, क्योंकि निंदक जो कहते हैं लोग वही मानते हैं, और वो कभी अगर हमारे हाथ भी लग जाती है तो हम भी उस कमी को पूरा कर सकते हैं। इतना ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ अगर आप एक व्यापारी हैं तो मौका आपके लिए बहुत शानदार बन रहा है। घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि जो राह के कांटे थे वो प्रभु की कृपा से दूर हो चुके हैं। जो राह के कांटे थे वो भगवत भजन से दूर हो चुके हैं, मंत्र जाप से दूर हो चुके हैं। जीवन में उन लोगों का बाल भी बांका नहीं होता जो भगवान के साथ जुड़े होते हैं। कहते हैं ना, अगर आपने भगवान के लिए समय निकाला है तो चिंता मत करिए, जब आपका बुरा समय आएगा, जब आपको उनकी जरूरत होगी तो वह भी आपके लिए समय जरूर निकालेंगे। तो आप खुद को भगवान से जुड़े रखिए, भगवान से रोज प्रार्थना करिए, रोज रोज जाकर उन्हें अपनी मनोकामना बताने की भी कोई जरूरत नहीं है, उन्हें सब पता है। आप बस वहां पर सच्चे मन से बैठिए, कुछ देर मंत्रों का जाप करिए। अगर वहां पर गंदगी हो रही है तो साफ सफाई करिए। यही तरीके हैं दोस्तों जीवन में आत्मिक सुख पाने के और मानसिक तनाव को भगाने के। जीवन में हर किसी को आज मानसिक तनाव है, कष्ट है, रोग है, टेंशन है, लोड है, लेकिन इंसान चाहे तो इन सब से पल भर में छुटकारा पा सकता है। मंदिर जाकर, भगवान से जुड़कर, भगवत भक्ति से जुड़कर इन चीजों से छुटकारा पाया जा सकता है। इसी के साथ दोस्तों आगे वीडियो में उपाय बता रहे हैं। दो उपाय हैं सावन के, बहुत ध्यान से सुनिएगा क्योंकि उपाय आपकी किस्मत चमकाने का काम करेंगे। आपको आटे की छोटी छोटी गोलियां बनानी है और अपने आसपास नदी, तालाब जो भी होता है वहां पर अगर मछलियां हैं तो उन मछलियों को खिलानी है।
लेकिन एक बात का ध्यान रखें, जब आप मछलियों को आटे की गोलियां खिला रहे हैं तो मन ही मन आपको ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करना है। इससे फायदा आपको भी होगा, इससे फायदा आपको जबरदस्त होगा और आपकी किस्मत चमक जाएगी। दूसरा उपाय और भी ज्यादा ध्यान से सुनिएगा, भोले बाबा के ऊपर। जी हां दोस्तों, बेलपत्र चढ़ाने हैं टोटल सात, और एक बेलपत्र को अच्छी तरह से धोना है। उसके ऊपर ओम की आकृति बनानी है या फिर श्री राम का नाम लिखना है। बहुत बढ़िया परिणाम आपको मिलेगा, बहुत शानदार रिजल्ट आपके जीवन में देखने को मिलेगा और आपकी किस्मत भी संवर जाएगी जाएगी। बिल्कुल भी चिंता आप न करें। अगर आप शिवलिंग पर सफेद चंदन सावन के मास में लगाते हैं तो इससे किसी प्रकार का चंद्र दोष होता है तो वह दूर हो जाता है। किसी प्रकार की कोई मुसीबत आने वाली होती है तो वह टल जाती है। हमारा कार्य आपको सचेत करना आपका कार्य है सावधान रहना। इसी के साथ दोस्तों, अगर आप हनुमान जी के परम भक्त हैं तो मंगलवार के दिन एक काम हमेशा करें। मंगलवार के दिन आपको सुबह उठकर अच्छे से स्नान ध्यान कर कर हनुमान जी के मंदिर जाना है। वहां पर हनुमान जी को गुड़ चने का भोग लगे, उसी के साथ हनुमान चालीसा का पाठ अवश्य करें। इससे आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होगी। जी हां दोस्तों, ये जो तीन दिन रहने वाले हैं, ये तीन दिन आपकी जिंदगी में खुशियों के सारे रंग भर देंगे। बहुत समय से दोस्तों आप अपने जीवन में बहुत परेशान, बहुत निराश चलते आ रहे थे। आपने कई कोशिशें की, आपने कई प्रयास किए, आपने अपनी ओर से हर एक प्रयास किया, लेकिन आपको अच्छे परिणाम नहीं मिल पाए, आपको अच्छी सफलता नहीं मिल पाई। लेकिन दोस्तों, अब जाकर परिस्थितियां बदलने वाली है। अब किस्मत का पूरा खेल पलटने वाला है। यह अगले तीन दिन है। यह तीन दिन आपकी जिंदगी में दोस्तों आपको एक से बढ़कर एक नए नए मौके, नए नए अवसर प्रदान करेंगे। यह मौके, यह अवसर आपको जिंदगी के हर मोड़ पर नजर आएंगे। फिर चाहे आप व्यापार करते हो, नौकरी करते हो, परिवार में रहते हो, या फिर वर्क फ्रॉम होम करते हो, या पढ़ाई करते हो, आपको दोस्तों कई सारे परिवर्तन, कई सारे उतार चढ़ाव आने वाले अगले तीन दिनों में देखने को मिलने वाले हैं। खासकर दोस्तों, परिवर्तन उस क्षेत्र में आएगा जो लोग बेरोजगार थे। जी हां दोस्तों, यदि आप भी बहुत समय से रोजगार के अवसर तलाश रहे थे, आप भी बहुत समय से रोजगार के लिए कहीं ना कहीं भटके जा रहे थे, कहीं ना कहीं प्रयास करते आ रहे थे, तो दोस्तों आने वाले ये जो तीन दिन है, ये तीन दिन आपके लिए बहुत शानदार साबित होंगे। इन तीन दिनों में किसी अच्छे पद पर आपको रोजगार मिल सकता है, किसी अच्छे पद पर आपको काम मिलेगा। कोई बड़ी कंपनी आपको जॉब के लिए, नौकरी के लिए आमंत्रित कर सकती है। या दोस्तों किसी बड़ी कंपनी से आपको जॉब के लिए बुलावा आएगा, नौकरी के लिए बुलावा आएगा। और यकीन मानिए का यह बहुत ही शानदार मौका या बहुत ही शानदार अवसर आप सभी के लिए होने वाला है, क्योंकि दोस्तों बहुत ही बड़ी कंपनी में आपकी नौकरी लगने के आसार बनते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन दोस्तों वहीं यदि आप खुद का कोई व्यापार या फिर खुद का कोई कारोबार शुरू करना चाहते हैं, खुद के दम पर आगे बढ़ने की सोच रहे हैं, विचार कर रहे हैं, तब भी दोस्तों समय आपके साथ है। आप ऐसा मत सोचिएगा कि आप बिल्कुल अकेले हैं। समय का या भाग्य का आपको कोई साथ नहीं मिल रहा। जिन्हें मित्रों समय तो फिर भी आपके साथ है, लेकिन आपको कड़ा संघर्ष करना पड़ेगा। इस बात का मित्रों विशेष रूप से ध्यान रखना कि यदि खुद के पैरों पर खड़ा होना है, खुद का कोई व्यापार या कारोबार करना है, तो जिंदगी आपसे बहुत कड़ा संघर्ष मांगने वाली है। जिंदगी आपकी कठिन परीक्षा लेने वाली है। और अब दोस्तों आपको इस परीक्षा में पास होने के लिए, उत्तीर्ण होने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन मित्रों आपको बता दें, यदि आप नौकरी करते हैं, चाहे प्राइवेट हो या गवर्नमेंट सरकारी हो, यदि आप नौकरी करते हैं तो यह तीन दिन आपके जीवन में तरक्की ही तरक्की लेकर आने वाले हैं। इन तीन दिनों में दोस्तों किसी अच्छे पद पर आपका प्रमोशन हो सकता है, क्योंकि बहुत समय से आप जॉब करते आ रहे हैं, करते आ रहे हैं, लेकिन आपकी तरक्की नहीं हो पा रही, आपका प्रमोशन नहीं हो पा रहा। आपके जो बॉस, आपके जो उच्च अधिकारी हैं, वह आपकी काबिलियत को समझ नहीं पा रहे और आपको किसी बड़े पद का काम सौंप ही नहीं रहे थे। लेकिन अब दोस्तों परिस्थितियां बदलने वाली है। आने वाला यह जो वक्त है या जो तीन दिनों का समय है, यकीन मानिए दोस्तों किसी अच्छे पद पर आपकी जॉब लग सकती है, किसी अच्छे पद पर आपकी नौकरी लग सकती है, जिससे कि आपके मन को भी बहुत शांति मिलेगी। दोस्तों बहुत समय से पैसों की तंगी, पैसों की समस्याएं आपके जीवन में चलती आ रही थीं, जिन्हें लेकर आप बहुत परेशान भी थे। लेकिन अब जब किसी अच्छे पद पर आपकी जॉब लगेगी, किसी अच्छे पद पर आपकी नौकरी लगेगी, तो आपके जीवन की तमाम परेशानियां, आपके जीवन की तमाम दिक्कतें अब दूर हो जाएंगी। आपकी आर्थिक स्थिति में भी सुधार आएगा। आप अपने परिवार वालों के लिए बड़े खर्च कर सकेंगे। परिवार वालों के लिए कुछ महत्वपूर्ण जरूरत की चीजें खरीद सकेंगे। वह आप अपने परिवार वालों को एक अच्छी खासी जिंदगी प्रदान कर पाएंगे। और यह दोस्तों आप सभी का सपना भी था, आप सभी इसके लिए मेहनत कर रहे थे, इतने समय से आप सभी इसके लिए प्रयास कर रहे थे, तो अब जाकर के आप सभी के यह सपने भी साकार होने वाले हैं। वहीं दोस्तों आपको बता दें, व्यापार से जुड़े समस्त जातकों के लिए समय बहुत ही शानदार रहेगा। जी हां दोस्तों, व्यापार में आने वाले अगले ये जो तीन दिन है, बहुत तरक्की लेकर आ रहे हैं, बहुत अच्छे परिणाम लेकर आ रहे हैं व्यापार में। दोस्तों इस समय आपको काफी अच्छे लाभ हो सकते हैं। बहुत समय से दोस्तों आपने अपने कारोबार में बहुत मेहनत करी है, आपने अपने व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए बहुत कोशिशें की है, बहुत प्रयास किए हैं, लेकिन आपको अपने व्यापार से उतने अच्छे परिणाम हासिल नहीं हो पाए जिसकी आप सभी को उम्मीद थी। लेकिन दोस्तों अब परिस्थितियां बदलने वाली हैं। आपका व्यापार इन दिनों शानदार रहेगा। नए नए ग्राहकों से आपका मिलना होगा, नए नए लोगों के साथ उठना बैठना होगा, तो कई सारी अलग अलग चीजें भी आपको जानने को मिलने वाली हैं। लेकिन दोस्तों, आपको बता दे कुछ आपके विरोधी पक्ष मिलजुल करके आपके काम बिगाड़ने का प्रयास कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, जो आपके विरोधी पक्ष हैं, जो व्यापार में आपके दुश्मन हैं, वे लोग साथ हो जाएंगे और वे लोग कुछ भी करेंगे। दोस्तों, आपको नीचे गिराने के लिए वे लोग किसी भी हद तक जाएंगे, आपका काम बिगाड़ने के लिए, आपको बदनाम करने के लिए। ऐसे दुश्मनों से, ऐसे लोगों से आपको बचना होगा, ऐसे लोगों से आपको सावधान रहना होगा, क्योंकि दोस्तों ये लोग बिल्कुल भी नहीं चाहते कि आप थोड़ा सा भी इनसे आगे निकल जाएं, आप थोड़ी सी भी इनसे ज्यादा तरक्की हासिल कर लें, इसलिए यह लोग आपको रोकने का प्रयास पूरी जी जान लगाकर करेंगे। लेकिन आपको भी हार नहीं मानना है, आपको भी डरना नहीं है। कोई चाहे कितनी ही ताकत लगा ले, कोई चाहे कितना ही जोर लगा ले, आप मेहनत करते रहिए, आप अड़े रहिए, आज नहीं तो कल आपको भी अच्छे परिणाम अवश्य मिलेंगे, मन चाहे परिणाम अवश्य मिलेंगे, भले ही थोड़ी देर क्यों ना हो जाए, लेकिन परिणाम अवश्य मिलेंगे। देखिए, जीवन में जब भी कुछ अलग कुछ बड़ा करने जाओगे तो समय लगता है, संयम लगता है, देर लगती है। इसलिए दोस्तों, समय से आपको डरना नहीं है, चाहे कितना ही समय क्यों ना लग जाए, आप मेहनत करते रहिए, आज नहीं तो कल भगवान आपका साथ अवश्य देंगे। तो आपको बता दें, आने वाले अगले पांच दिन आप सभी के लिए बहुत ही सुनहरा समय रहने वाला है। लेकिन दोस्तों, आपकी कुछ ऐसी गलतियां हैं, आपकी कुछ ऐसी नादानियां हैं जो आपकी खुशियों को भी आंसुओं में बदल देती हैं। जी हां दोस्तों, जाने अनजाने में ही सही, लेकिन आप बार बार कुछ ऐसी गलतियों को दोहरा देते हैं, कुछ ऐसी भूल बार बार कर देते हैं जिसके कारण दोस्तों आपके जो बनते बनाए काम होते हैं वह भी बिगड़ जाते। गुरुजी कहते हैं कि रावण ब्राह्मण होकर भी असुर बन गया और शबरी दलित होकर भी। देवी मित्रों से बस एक बात सीखने को मिलती है कि आपकी नीयत सिर्फ आपके कर्मों से तय की जाती है, जन्म और जाति से नहीं। हमेशा जीवन में अपनी नीयत बिल्कुल स्वच्छ रखना, ईमानदारी से जीवन जीना, क्योंकि मित्रों आपकी पहचान जन्म और जाति से नहीं बल्कि कर्मों से होती है। तो गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। तो आइए अब बात करते हैं कि आने वाले 24 घंटे कैसे रहेंगे। मित्रों, सकारात्मक और खुश रहने की कोशिश आपको इस वक्त तक करनी है। यह बात आप अपने दिमाग में डाल लो मित्रों, क्योंकि आप लंबे समय से इससे दुख से गुजर रहे थे। जो दुख आपको अंदर ही अंदर खाए जा रहा था, तो अब आपको बता देते हैं कि अपनी नीयत और अपनी दृष्टि पूरी तरह से सकारात्मक रखें। और मित्रों, खुश रहने की अगर आप कोशिश करेंगे तो इससे आप अपने बारे में बेहतर महसूस करेंगे और कठिन परिस्थितियों को संभालने में मदद मिलेगी।
दोस्तों और परिवार के साथ आप जितना ज्यादा हो सके समय बिताएं, क्योंकि आप जितना अपनों के बीच रहेंगे मित्रों, उतनी ही खुशियां आपको मिलेगी और आपको उनके साथ बिल्कुल भी बुरा व्यवहार नहीं करना है। अगर बुरा व्यवहार करें तो सॉरी भी बोलें और अधिक काम न करें और अपने खाली समय का बुद्धिमानी से उपयोग करें। अपनों से कभी कभार लड़ाई हो सकती है, लेकिन अंत में सब ठीक हो जाएगा। ऐसी आपको ग्रह संकेत दे रहे हैं, लेकिन अपनों से वाद विवाद में थोड़ी सी मित्रों सावधानी रखें, क्योंकि इस वक्त किसी के भी साथ आपको संबंध बिगाड़ने की मित्रों सावधानी रखनी है, किसी के भी साथ संबंध नहीं बिगाड़ना है। आप शरारती और चंचल महसूस कर सकते हैं मित्रों, लेकिन अपने पैसों को लेकर सावधान रहना जरूरी होगा। पैसों को छुपा कर रखें, हर किसी को अपने पैसों के बारे में नहीं बताएं, नहीं तो पैसों के चोरी होने की संभावना बन सकती है और आपको अपने जेब पर थोड़ा सा कंट्रोल रखना होगा। मित्रों, आपका परिवार किसी छोटी सी बात को बड़ा मुद्दा बना सकता है। अब छोटी छोटी बात कब बड्ढे बड्ढे मुद्दे बन जाती है। लड़ाई झगड़े के बारे में इसे हम कभी समझ नहीं सकते, इसलिए अपने बोलचाल के लहजे को सुधारने की कोशिश करें। आपको ऐसा लगता है कि आपकी लव लाइफ या काम या पेशे से अन्य चीजों से ज्यादा महत्वपूर्ण है, तो इस गलत फहमी को दूर कर दे। मित्रों, आपकी लव लाइफ पैसों से ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। पैसे आपको मित्रों बचाने की जरूरत है और कमाने की जरूरत है। अपने दिल को काम से दूर रखना सबसे अच्छा है, ताकि आप परेशानी में न पड़ी डीढ़े। क्योंकि मित्रों, अगर आप किसी से बात करना चाहते हैं तो इसे काम से बाहर करें। आपको एक जगह ध्यान देना है, या तो आप अपने काम को कर लें या फिर अपने लव जीवन पर ध्यान दे लें। मित्रों, बता देते हैं कि आप अपने खाली समय में कुछ रचनात्मक करने की योजना बना सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो पाएगा। आप अपने जीवन साथी द्वारा निराश महसूस कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि इसे लेकर ज्यादा चिंता ना हो। आपको मित्रों निराशावादी बिल्कुल भी नहीं बनना है, यह बात अपने दिमाग में डाल लो। और पेट से संबंधित समस्या इस वक्त आपको तकलीफ दे सकती है। एक बात का ध्यान रखो मित्रों कि आपको डेली रूटीन बहुत अच्छे से व्यथित करना है। सुबह शाम आपको योगा और प्राणायाम पर ध्यान देने की मित्रों सलाह दी जाती है और तली भुनी चीजों का सेवन न करें, क्योंकि यह आपके लिए अच्छी नहीं होती है। आप विपरीत लिंग के किसी व्यक्ति की मदद से अपनी नौकरी या व्यवसाय में अधिक धन कमा सकते हैं। मित्रों, आपकी बहन आपसे प्यार करती है और इससे आपको खुशी मिलेगी, क्योंकि आपकी बहन आपको हर कदम पर साथ देने का प्रयास कर रही है आपकी बहन की वजह से। मित्रों, आप इस वक्त जिंदगी में आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। बता देते हैं कि कोशिश करें कि छोटी छोटी बातों को लेकर ज्यादा परेशान ना हो, क्योंकि इससे आपका काम बिगड़ा सकता है।
आप किसी नए व्यक्ति से मिल सकते हैं जो आपके अच्छे काम से उच्च अधिकारी प्रभावित होंगे। मित्रों, बता देते हैं कि जब कोई नए व्यक्ति साहब मिलेंगे तो वह व्यक्ति आपको खुश और प्यार का एहसास कराता है। अपने जीवन में आप उन लोगों से बहुत प्रभावित होंगे। हमारे गुरुजी कहते हैं कि जो ज्ञानी होता है उसे समझा जा सकता है, जो अज्ञानी होता है उसे भी समझाया जा सकता है, परंतु जो अभिमानी होता है उसे कोई नहीं समझा सकता है। उसे एक दिन सिर्फ वक्त ही समझाता है। इसलिए मित्रों, जीवन में कभी भी अभिमान किसी भी चीज का माथा न देना, क्योंकि अभिमान व्यक्ति को केवल समय ही समझता है और जब समय की मार पड़ती है तो फिर उसका बचना नामुमकिन हो जाता है। तो मित्रों, गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। मित्रों, ध्यान से सुनिएगा कि इस समय की शुरुआत बद्दी ही सकारात्मक होगी। आपको बता दें कि कोई अटका हुआ बड्ढा काम पूरा होने से आपको आनंद महसूस होगा, क्योंकि यह कार्य काफी लंबे समय से अटका हुआ था। वहीं शुरुआत से ही लोगों के साथ बातचीत बनी रहने से आपके जीवन में और मन में प्रसन्नता बनी रहेगी। खुद को उत्साहित बनाए रखने के लिए जो बदलाव आपने किए हैं, जो परिवर्तन आपने किए हैं, उन्हें कायम रखने की कोशिश करते रहें। वहीं आपको बता दें कि अगले कुछ दिनों में आपको खुशखबरी प्राप्त हो सकती है और यह खुशखबरी आपके जीवन की सबसे बड़ी खुशखबरी होगी। मित्रों, क्योंकि समय में परिवर्तन अचानक से ही होता है। काम के लिए डेडिकेशन रखेंगे तो बड्ढा टारगेट पूरा होगा और जब बड्ढा टारगेट पूरा होगा तो आगे के मार्ग भी स्पष्ट दिखाई देंगे। पार्टनर की वजह से आपको बता दें कि खेल मेल भरा वातावरण आपके जीवन में बना रहेगा, वही आपको सिरदर्द महसूस हो सकता है। तो आपको बता दें कि समय पर उचित इलाज ले, वरना यह सिरदर्द आपके लिए बड़ी परेशानियां खद्दी कर सकता है। मित्रों, कुछ समय एकांत में बिताने की आवश्यकता होगी। जब आप एकांत में बिताएंगे तो इस वजह से आप अपने आप को जान पाएंगे, आप अपने आप से क्या अपेक्षा रखते हैं। मित्रों, कुछ समय एकांत में बिताकर खुद से भी बातें करें। आपकी ऊर्जा घटती हुई नजर आएगी। इस कारण बेकार के विवादों को आपके द्वारा उत्पन्न किया जा सकता है। अपने मानसिक और शारीरिक ऊर्जा को बनाए रखने के लिए तनाव से दूर रहें। आपको हल प्राप्त हो रहा है, केवल उसे अपनाने में कठिनाई महसूस हो सकती है। तो मित्रों, इस हल को आप अपनाएं, क्योंकि यह हल जीवन का सबसे बड़ा हल भी आपके लिए साबित होगा। जी हां, आपको बता दें कि युवा लोग जो हैं, युवाओं को काम के लिए निष्ठा।
एकाग्रता बढ़ाने की जरूरत है। वहीं पार्टनर आपको प्रेरित करते रहेंगे। इस कारण व्यक्तिगत जीवन को सुधारने के लिए आपके प्रयत्न जारी रहेंगे और एसिडिटी की तकलीफ आपको हो सकती है। वहीं आपको बता दें मित्रों कि काम की शुरुआत करने में देरी हो सकती है, लेकिन काम पूरा होगा और सफलतादायक रहेगा। आपको बता दें कि एक बार काम शुरू करने के बाद तेजी से प्रगति आपको होती हुई नजर आएगी। आप अपने प्रयत्न बढ़ाएं, अपने प्रयत्नों में बिल्कुल भी कमी ना आने दें। मेहनत के बलबूते पर परिस्थिति को अपने पक्ष में करना आपके लिए संभव हो सकता है। मित्रों, आपको बता दें कि युवाओं को प्राप्त हो रहे अवसर का फायदा उठाने की आवश्यकता है, वरना आपकी लापरवाही की वजह से बद्धा नुकसान आपको हो सकता है।